हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Comic World 2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, आज हम शुरू करते हैं Ved Prakash Sharma जी का उपन्यास Bhasmasur का पहला भाग। नहीं नहीं नहीं, अपने फ्लैट की दीवार पर घूसे बरसाती आशा चीखती चली गई। मैं ये जुल्म नहीं होने दूंगी। अशरफ ने झपट कर उसकी दोनों कलाइयां पकड़ी और दहाड़ा, आशा! आरजू मासूम है, बेगुनाह है। मैंने अपने हाथों से उसे चीफ के हवाले किया। मैं इन हाथों को तोड़ दूंगी। उफ, पागल हो गई क्या? हाँ हाँ, मैं पागल हो गई हूँ अशरफ। मुखड़े पर जज्बातों की सुर्खी और आंखों में आंसू लिए आशा चिंघाड़ी। क्या तुम पागल नहीं हुए? क्या तुम्हारी आत्मा ने चीख चीख कर नहीं कहा कि हमने जो किया वह पाप था, गुनाह था? मासूम आरजू पर ही नहीं बल्कि विकास पर भी किया गया ऐसा अत्याचार था जो हम जैसे इंसान नहीं दरिंदे किया करते हैं अशरफ, दरिंदे। दरिंदों के सीने में भी दिल होता है, मगर हम हम ना इंसान हैं ना दरिंदे। हम सीक्रेट एजेंट हैं, सिर्फ सीक्रेट एजेंट। आशा की तरफ बढ़ते विक्रम ने दर्द भरे स्वर में कहा, दिल का हमसे कोई नाता नहीं। हमारा काम सिर्फ और सिर्फ चीफ के चीफ के हुक्म का पालन करना है। और चीफ हमें ताजी खिली हुई कलियों को मसलने का हुक्म देगा। व्यंग से सराबोर स्वर में आशा कहती चली गई। गुलशन में मंडराती तितलियों के पंख कतरने का हुक्म देगा। फूलों का रस पी रहे भंवरों को कुचलने का हुक्म देगा। चीफ ये चाहेगा कि चकोर अगर चांद की तरफ देखे तो उसकी आंखें फोड़ दी जाएं, और हम ऐसा करेंगे। चीफ अगर ये हुक्म दे कि जो कोयल मीठे स्वर में, मीठे स्वर Bhasmasur में कूके, मीठे स्वर में कूके उसकी जुबान काट ली जाए तो हम तलवार लेके टूट पड़ेंगे। चीफ अगर ये कहे कि होश में आओ आशा, होश में आओ। हम्म, हिकारत भरे हुंकारे के साथ आशा ने अपनी कलाइयां छुड़ाते हुए कहा, चीफ का हुक्म हमारे जिस्मों पर हुकूमत कर सकता है, दिमागों पर हुकूमत कर सकता है, यहाँ तक कि दिलों पर भी हुकूमत कर सकता है, मगर जज्बातों पर काबिज नहीं हो सकता। इतिहास गवाह अशरफ, बड़े बड़े सुरमा मैदान मोहब्बत में घुटनों के बल चले। अकबर जैसे शहंशाह को आखिर एक कनीज़ के कदमों में सिर झुकाना पड़ा। विकास और आरजू की मोहब्बत का ये परचम अब चीफ के झुकाए नहीं झुकेगा। विकास और आरजू की मोहब्बत का तो बहाना है, नाहर ने कहा। हकीकत यह है कि तुम्हें विजय की मोहब्बत ने पागल कर दिया है। हाँ हाँ हाँ, मैं विजय से मोहब्बत करती हूँ। जो बात आज तक किसी से नहीं कही वह चीख चीख कर तुम सबके सामने कहती हूँ। मैं विजय के बगैर जिंदा नहीं रह सकती। विजय मेरा देवता है, मसीहा है, मैं पूजा करती हूँ उसकी। और बार बार यही सब कहती आशा फर्श पर बैठती चली गई। अपने घुटनों पर मुखड़ा छुपाकर फूट फूट कर रो पड़ी वह, ठीक यूं जैसे दिल के अंदर जज्बातों का बांध टूटा पड़ा हो। अशरफ, विक्रम और नाहर उसे ठगे से देख रहे थे। सभी के चेहरों पर जज्बातों की आंधी चल रही थी, आंखों में आंसुओं का सैलाब। बहुत देर तक वे फफक फफक कर रोती आशा को देखते रहे। फिर अशरफ ने आगे बढ़ने की हिम्मत की, नज़दीक पहुंचा, दायां हाथ उसके सिर पर रखा, आहिस्ता से बोला, जो तुमने कहा उसे हम बहुत पहले से जानते हैं, मगर भावनाओं पर उसी तरह काबू रखो जिस तरह कल तक रखे हुए थी। इस हकीकत को कबूल करो कि ना तुम और विजय एक हो सकते हो, न विकास और आरजू की शादी हो सकती है।
आखिर क्यों? क्योंकि सीक्रेट सर्विस ज्वाइन करते वक्त हमने अपने प्राणों की आहुति देकर भी इस देश की रक्षा करने की कसम खाई है। विकास और आरज़ू की मोहब्बत से कौन सा पहाड़ टूट पड़ने वाला है मुल्क पर? विक्रम ने समझाने की कोशिश की। जिन्होंने अपना जीवन वतन के नाम पर, वतन के नाम कर दिया वे गृहस्थी का बोझ नहीं उठा सकते। तब तो किसी सैनिक को शादी नहीं करनी चाहिए, आशा ने करारा जवाब दिया, क्योंकि उन सभी पर मुल्क की हिफाजत का जिम्मा होता है। उन सभी ने हमारी तरह तिरंगे की आन बान और शान के लिए कुर्बान होने की कसम खाई होती है। उफ, अशरफ झुझला उठा। तुमसे बहस नहीं की जा सकती। सौ बातों की एक बात यह है कि विकास और आरज़ू की शादी इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि चीफ ऐसा नहीं चाहता। शब्द आशा के मुँह से फिसलते चले गए। क्या हम चीफ के गुलाम हैं? तीनों अवाक, इतने ज़्यादा कि तुरंत किसी के मुँह से बोल ना फूटा। आशा, काफ़ी देर बोलने के बाद नहार का लहजा काँप रहा था। तुम्हारे लफ्ज़ों से बगावत की बू आ रही है। बगावत? और चीफ के खिलाफ बगावत कर तुम जानती हो। नहीं, इसमें बगावत जैसी कोई बात नहीं है। आशा ने अपना स्वर संयंत रखने की चेष्टा के साथ कहा, किसी को अपनी भावनाओं से परिचित कराना बगावत नहीं होती। कहना क्या चाहती हो तुम? आशा खड़ी हुई। ध्यानपूर्वक बारी बारी से अशरफ, विक्रम और नाहर के चेहरों को देखा। चहलकदमी शुरू करने के साथ एक एक लफ्ज पर ज़ोर देती बोली, चीफ के खौफ से खौफ खाई, ज़ुबान भले ही चाहे जो कह रही हो, मगर चेहरे साफ़ बता रहे कि तुम मुझसे सहमत हो। तीनों चुप रहे। उसने अशरफ की आँखों में आँखें डालकर कहा, जवाब दो। अशरफ, मैंने ठीक कहा या गलत? ठीक भी कहा हो तो क्या हो सकता है? इतना तो हो ही सकता है कि इस मुद्दे पर सब एकमत होकर चीफ से मिलें और वो कहें जो हमें कहना चाहिए। विकास और आरज़ू की शादी अगर हो ही जाए तो? नहीं, विक्रम का चेहरा पीला पड़ गया था। हम ऐसा नहीं कर सकते। चीफ की गुलामी करते करते तुम इतने नपुंसक हो चुके हो कि उसके सामने जाकर सच्चाई कह नहीं सकते। दांतों पर दांत जमा कर आशा कहती चली गई। खून सफ़ेद पड़ चुका है तुम्हारा। चुल्लू भर पानी में डूबकर मर जाना चाहिए तुम सबको। मैं पूछती हूँ, सीक्रेट सर्विस के कौन से सिद्धांत के तहत मोहब्बत करना गुनाह है? कौन सी किताब कहती है कि सीक्रेट एजेंट्स मोहब्बत करने वालों पर जुल्म ढाएँगे? तुम जीते जागते इंसान नहीं, चलती फिरती लाश हो। तुमसे अपना साथ देने की उम्मीद करना बेवकूफ़ी होगी, मगर इस भुलावे में मत रहना कि तुम साथ नहीं दोगे तो आशा इरादा बदल देगी। मैंने खुद पर चीफ का ये जुल्म सहा, अपनी भावनाओं को कुचले रखा, मगर अब सवाल आरज़ू का है, विकास का है, अंजाम चाहे जो हो, चीफ को मेरी बात सुननी होगी। कहने के साथ वह तेज़ी से दरवाजे की तरफ़ बढ़ गई। ठहरो, अचानक अशरफ के मुँह से निकला। आशा छिटकी, घूमी, सुलगते स्वर में पूछा, किस लिए? मैं तुम्हारे साथ हूँ। अशरफ, विक्रम का लहजा काँप रहा था। बात ठीक है दोस्त, अशरफ ने विक्रम की तरफ़ पलट कर कहा, अंजाम भले ही जो हो, सच्चाई को किसी की भी आँखों में आँखें डालकर कहने की कुब्बत हम में होनी चाहिए। मैं फिर कहता हूँ, ये बगावत होगी। बगावत भी है तो मैं तैयार हूँ। नाहर दरवाजे की तरफ़ बढ़ा। चलो अशरफ। आशा की आँखें जहाँ जुगनुओं की मानिंद चमकने लगी, वही विक्रम के चेहरे पर ज़बरदस्त उलझन के भाव उभर आए। अशरफ ने कहा, सोच लो विक्रम, आखिरी मौका है। चीफ के सामने खड़े होकर तुम में सच्चाई कहने की ताकत है या नहीं? जब सबने फैसला कर ही लिया है तो चूड़ियाँ मैंने भी नहीं पहनी है।
आशा के होंठों पर सफलता की मुस्कान रेंगी। आँखों में खुशी के आँसू लरज उठे और पढ़ने वाले ज़रूर सोच रहे होंगे कि जिन भारतीय सीक्रेट एजेंट्स के बारे में अपने चीफ के खिलाफ बगावत की बात स्वप्न तक में भी नहीं सोची जा सकती, वे बगावत पर क्यों आमादा है? ऐसा आखिर कौन सा मसला है जिसने आशा, विक्रम, अशरफ और नाहर को इतना आंदोलित कर दिया? कौन है आरज़ू और विकास? कब उसकी मोहब्बत में गिरफ़्तार हो गया? इन सब सवालों के जवाब से वे पाठक वाकिफ़ हैं जिन्होंने रैना कहे पुकार के पढ़ा है। जिन्होंने नहीं पढ़ा, उनके लिए पेश है रैना कहे पुकार के का सारांश। तो चलिए दोस्तों, इस नॉवेल को तो मैं चैनल पर डाल ही दूँगा, लेकिन सारांश इसका जान लेते हैं कि क्या था उस नॉवेल में। तो आगे की स्टोरी समझने में आप लोगों को आसानी होगी। आरज़ू श्री सागर नामक मुल्क के शहंशाह सुल्तान की बेटी थी। माँ का नाम नसीबा, सुल्तान के दो भाई थे, बड़े भाई का नाम बाबर और छोटे का नवाज़ खान। वो रात कहर की रात थी जिस रात इन तीनों के पिता अर्थात यूसुफ खान ने मृत्युशैया पर अंतिम हिचकी लेते हुए सुल्तान को अपना वारिस घोषित किया। यह बात बाबर और नवाज़ खां को नागवार गुजरी। उन्होंने चंद सैनिकों को अपने साथ लेकर बगावत कर दी। सुल्तान को उसी रात कत्ल कर दिया गया। आरज़ू की आयु उस वक्त केवल पाँच साल थी। नसीबा उसे कलेजे से लिपटाए महल से भागी। किसी तरह बचती बचाती वह जंगल में फकीरी जीवन गुजार रहे अपने भाई कुर्बान अली के पास पहुँची। आरज़ू को उसकी गोद में डाला और यह वचन देकर दुनिया से रुखसत हो गई कि कुर्बान आरज़ू को अपने माँ बाप की हत्या का बदला लेने के काबिल बनाएगा। इधर कुर्बान अली आरज़ू को गोद में लिए अज्ञात दिशा की तरफ़ बढ़ा। उधर बाबर श्री सागर का सम्राट बना, नवाज़ उसका दायां हाथ। कुर्बान अली एक छोटे से कस्बे में पहुँचा। आरज़ू के साथ गुमनाम ज़िंदगी जीने लगा। आरज़ू को छापामार युद्ध की ट्रेनिंग देने लगा वह। जूडो, कराटे, कुंगफू और हर किस्म के हथियार चलाने की ट्रेनिंग दी। धीरे धीरे पंद्रह साल गुजर गए। आरज़ू जब बीस साल की हुई तो कुर्बान ने उसे अपनी हकीकत और मकसद बताया। अपने माँ बाप का अंजाम और यह जानने के बाद आरज़ू मानो पागल हो उठी कि श्री सागर की सत्ता की असली हकदार वह है। उसने बाबर सरकार के खिलाफ जिहाद छेड़ दी। वतन परस्त नौजवानों का पूरा एक दल बन गया और शुरू हो गया बाबर सरकार के खिलाफ छापा मार युद्ध। वतन परस्त नौजवानों को हथियारों की ज़रूरत थी। इस ज़रूरत को पूरी करने के लिए एक रहस्यमय शख्स प्रकट हुआ। उसके जिस्म सफ़ेद लिबास और चेहरे पर सफ़ेद नकाब था। आरज़ू उसका मकसद जाने बगैर मदद लेने को तैयार नहीं थी, परंतु कुर्बान अली को अपना उल्लू सीधा होने से मतलब था। मामा के दबाव में आरज़ू को नकाब पोश की मदद लेनी पड़ी। नकाब पोश ने उन्हें हथियार मुहैया कराने शुरू कर दिए और हथियार हाथ में आते ही वतन परस्त नौजवानों ने श्री सागर में ऐसा कहर बरपाया कि बाबर सरकार की चूल्हे हिल गई। अंतिम साँसें गिन रही बाबर सरकार ने भारत से विकास को मांगा। उनके ख्याल से विकास उन्हें जिहादियों से निजात दिला सकता था। भारत में गृह मंत्रालय में एक टाइपिस्ट था, गोपाल कृष्ण सांवला था। यह शख्स दरअसल पाकिस्तानी गुप्तचर एजेंसी आईएसआई का मेंबर था। उसने इस मिशन पर विकास की नियुक्ति की सूचना अपने आकाओं को दी। सूचना आरज़ू और कुर्बान अली तक पहुँची। आरज़ू ने भारत में ही पहुंचकर विकास को सबक सिखाने की ठान ली। मोन्टो यानी धनुष टंकार का जन्मदिन धूमधाम से मनाया जाने वाला था। पार्टी में भारतीय सीक्रेट सर्विस के सभी मेंबर्स और ठाकुर साहब भी आमंत्रित थे। बर्थडे केक लाने की ज़िम्मेदारी सब इंस्पेक्टर गोखले को सौंपी गई, जिस वक्त वह ड्राइवर के साथ पुलिस जीप से केक लेकर सुप्रिंटेंडेंट रघुनाथ की कोठी की तरफ़ आ रहा था, उस वक्त उसने कुछ गुंडों को एक लड़की का अपहरण करने की चेष्टा करते देखा। गोखले ने न केवल गुंडों को नाकाम कर दिया, बल्कि जान बचाकर भागने पर भी मजबूर कर दिया। लड़की ने अपना नाम स्वीटी बताया। स्वीटी इतनी सुंदर थी कि गोखले उस पर फिदा हो गया, जबकि लड़की उससे पिंड छुड़ाती बड़बड़ाई, बेवकूफ़, तलवे तक चाटने को तैयार है मेरे। मोन्टो ने केक काटने के लिए छुरी केक में धसाई। ज़बरदस्त विस्फोट हुआ। न केवल केक जर्रा जर्रा होकर बिखर गया, बल्कि उसके चारों तरफ़ मौजूद लोग भिन्न दिशाओं में जा गिरे। इससे पूर्व की कोई कुछ समझ पाता, लाइट गुल हो गई और पुनः लाइट आने से पहले आरज़ू मोन्टो को किडनैप कर चुकी थी। विजय की कोठी के ड्राइंग रूम में केवल तीन शख्स थे, विजय, ब्लैक बॉय और विकास। विचार विमर्श के बाद पाया गया कि असल में श्री सागर जाएगा विकास ही, लेकिन गृह मंत्रालय को यह सूचना दी जाएगी अशरफ जा रहा है। सच यही लगे, इसके लिए अशरफ को अंडरग्राउंड कर दिया जाएगा और विकास के घर में एक जूनियर सीक्रेट एजेंट को विकास बनाकर रखा जाएगा। उधर, सरदार ने कुर्बान अली और आरज़ू को बताया कि नई सूचना के मुताबिक भारत में श्रीसागर आने वाले जलपोत पर एक ऐसा शेख सफ़र कर रहा था जिसके विकास होने की संभावना है। यह सूचना सुनते ही आरज़ू मानो पागल हो उठी। उसने कहा, ऐसा है तो उसे वहीं को चलना होगा। विकास सचमुच शेख के मेकअप में जलपोत पर सवार था। उसने नोट कर लिया था कि एक दो नहीं, पूरे सात मुसाफिर उस पर नज़र रखे हुए हैं। पाँच एक ग्रुप में, दो दूसरे ग्रुप में। अभी उनसे निपटने के बारे में सोच ही रहा था कि आरज़ू सीधी सीधी उसके सामने आकर खड़ी हो गई। तब जलपोत पर सफ़र करने वालों ने दो महारथियों का ऐसा खूनी टकराव देखा जिसे देखना तो दूर, कल्पना तक करना उनके बूते की बात नहीं थी। ज़बरदस्त फाइटिंग के बाद विकास ने आरज़ू को बेहोश भले ही कर दिया हो, मगर मनी मन कबूल किया कि लड़की ने उसे नाको चने चबा चबा दिए। इधर आरज़ू बेहोश हुई, उधर पाँच के ग्रुप ने विकास पर हमले शुरू कर दिए। हालाँकि विकास उनके लिए अकेले ही काफ़ी था, मगर दो के ग्रुप ने उसकी मदद की। विकास ने पहले पाँचों को बेहोश किया, फिर अपनी मदद करने वालों को ठोका। पूछा कि वे कौन है तो उन्होंने बताया, हमें श्री सागर इंटेलिजेंस के चीफ नवाज़ खान ने आपकी हिफाजत के लिए तैनात किया है। उधर महल में नवाज़ खां शहनशाह बाबर और तीनों सेनाओं के अध्यक्षों को समझाने की कोशिश कर रहा था कि जो Indian secret agent double X five जिहादियों को कुचलने श्री सागर आ रहा है, उसे वन मैन आर्मी कहा जाए तो गलत ना होगा। कि तभी नवाज़ खां के गले में पड़े लॉकेट रूपी ट्रांसमीटर पर विकास की आवाज़ उभरी। जो कुछ उसने कहा, उसे सुनकर सभी को मानना पड़ा कि विकास ऐसी हस्ती का नाम है जिसे वन मैन आर्मी कहा जा सकता है। होश आने पर आरज़ू ने खुद को एक कुर्सी पर बंदी पाया। उसके पाँचों साथी उसी कक्ष में लगे सीलिंग फ़ैन पर उल्टे लटके हुए थे। सामने खड़े विकास ने कहा, नवाज़ और बाबर से जो लड़ाई तुम लड़ रही हो, वो मेरी नज़र में न केवल जायज़ है, बल्कि इस लड़ाई को जीतने में मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। आरज़ू बोली, मुझे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है।
लड़के ने कहा, गलत। हथियार सप्लाई करने वालों की मदद तुम्हें हासिल है। आरज़ू की ज़ुबान पर ताले पड़ गए। इतना ही नहीं, विकास ने यह कहकर उसके ज़मीर को ललकारा कि वह और उसके वतन परस्त नौजवान बेकसूर लोगों की हत्याएँ क्यों कर रहे हैं। लड़के ने आरज़ू को सोचने पर मजबूर कर दिया। एहसास करा दिया कि वह भटक गई है। उसकी आत्मा को झंझोड़ा, सरदार के खिलाफ भड़काया और पाँचों साथियों सहित इस तरह आज़ाद कर दिया कि जो आरज़ू विकास को अपना दुश्मन समझती थी, उससे नफरत करती थी, वही आरज़ू उसकी फ़ैन हो गई। विकास की एक एक बात उसके दिलो दिमाग को चीरती चली गई थी। आरज़ू कुर्बान अली के सामने खड़ी विकास की तारीफों के पुल बाँध रही थी। वह, ये वही खो थी जहाँ मोंटो पिंजरे में कैद था, तभी वहाँ, वहीं सरदार प्रकट हुआ। उसके ख्याल से विकास पर दबाव बनाने के लिए मोंटो को मार डाला जाना चाहिए। आरज़ू विरोध करती है, परंतु सरदार उसके विरोध पर ध्यान न देकर मोंटो को गोली मारने वाला होता है कि ऐन मौके पर विकास पहुँच जाता है। यहाँ हुई फाइटिंग के परिणाम स्वरूप विकास न केवल मोंटो को उनकी कैद से निकाल ले जाता है, बल्कि मोंटो सरदार की जेब से उसका आइडेंटिटी कार्ड भी गायब कर देता है। कुर्बान अली, आरज़ू और सरदार अंधेरे का लाभ उठाकर फरार हो जाते हैं। सुबह के वक्त विकास और मोंटो की मुलाकात महल में बाबर, तीनों सेनाध्यक्षों और नवाब खां से होती है। बातचीत के दरमियान विकास नोट करता है कि शहनशाह बाबर नवाज़ खां से दबदबा रहता है, मगर इस पर कोई टिप्पणी नहीं की उसने। आरज़ू के बारे में पूछा, नवाज़ खान ने आरज़ू वाली कहानी अपने फेवर में मोड़कर सुनाई। विकास ने तब भी कोई टिप्पणी नहीं की, केवल इतना कहा, मैं आरज़ू के जहन में सरदार के खिलाफ जहर बढ़ चुका हूँ और यह चारा भी डाला है कि यदि वह सरदार का साथ छोड़ दे तो मैं जिहाद में उसकी मदद कर सकता हूँ। मेरी इस चाल के परिणाम जल्दी ही सामने आने चाहिए। बात में दम था। आरज़ू ने गुफा के अंदर वतन परस्त नौजवानों की मीटिंग ली। हर नौजवान अपने मुल्क की हिफाजत के लिए विकास से टकराने को तैयार था, परंतु आरज़ू ने यह कहकर टाल दिया कि वह मेरा शिकार है। अकेले में जब कुर्बान अली ने बात की तो आरज़ू ने कहा, विकास जिहाद में हमारा साथ देने के लिए तैयार है, क्यों ना हम सरदार को भूलकर उसकी मदद करें। कुर्बान अली उखड़ गया, बोला, विकास हमें बेवकूफ़ बना रहा है, हमें फूट डालकर अपना उल्लू सीधा करना चाहता है। परंतु आरज़ू लाख समझाने के बावजूद उसकी बातों पर यकीन नहीं करती। उल्टा कुर्बान अली पर आरोप लग, आरोप लगाती है कि मामा तुम सरदार के प्रभाव में हो। कुर्बान कहता है कि तेरे सिर पर विकास का जादू सवार हो गया और यह सच था। तभी तो आरज़ू ने उस मामा की बात नहीं मानी जिसकी वह सबसे ज़्यादा इज्जत करती थी और विकास से एकांत में मिलने का फैसला किया। कुर्बान अली आरज़ू के फैसले से न केवल असहमत था बल्कि परेशान भी था। उसने इस बात का जिक्र सरदार से कर दिया। सरदार खुश हो उठा, बोला, इससे सुनहरी मौका हमें कहाँ मिलेगा। आरज़ू को बरगलाने की खातिर अगर विकास उससे एकांत में मिलने की मूकता करता है तो हम उसे अपने कब्जे में ले लेंगे। आरज़ू के बुलाने पर विकास अकेला काला कुआँ पहुँचता है। सरदार और कुर्बान अली के जाल में फंसकर बेहोश हो जाता है। होश में आने पर खुद को उसकी कैद में पाता है। एक गुफा में उसे जंजीरों में कैद करके रखा गया है। सामने कुर्बान अली और सरदार है। सरदार कुर्बान अली को वहाँ से यह कहकर भेज देता है कि काफ़ी देर हो चुकी है, आरज़ू को होश आने वाला होगा, वह उसे यहाँ आने से रोके। कुर्बान चला जाता है। सरदार विकास से अपने आइडेंटिटी कार्ड के बारे में पूछता है। जाहिर है विकास कुछ बताने की जगह उसे उसके नाम यानी नवाब खां कहकर पुकारता है।
बौखलाया हुआ नवाब खां विकास के कंधे में गोली मार देता है और पिस्तौल की नाल से जख्म को कुरेदता कार्ड के बारे में पूछता है। उस वक्त विकास असहनीय पीड़ा से गुजर रहा था, जब वहाँ आरज़ू पहुँचती है। वह दृश्य देखते ही वह नवाज़ खां पर टूट पड़ती है। नवाज़ खां से उसकी ज़बरदस्त फाइटिंग होती है, लेकिन अंततः नवाब खां उसे भी जंजीरों में जकड़ लेता है और तब शुरू होता है विकास को तोड़ने के लिए आरज़ू को नग्न करने और उससे बलात्कार करने का शर्मनाक खेल। इससे पूर्व कि वह अपने नापाक इरादों में कामयाब हो पाता, कुर्बान अली वहाँ पहुँच जाता है। सरदार से उसकी खूनी भिड़ंत होती है। सरदार कुर्बान अली का जिस्म गोलियों से भर देता है। जंजीरों में जकड़े विकास और आरज़ू चीखने चिल्लाने से ज़्यादा कुछ नहीं कर पाते। कुर्बान अली मरने वाला होता है कि मोंटो पहुंचकर सारे पासे उलट देता है। जुनूनी अवस्था में आरज़ू नवाब खां को ठीक उसी तरह तड़पा तड़पा कर मार डालती है जिस तरह उसने विकास को तड़पाया था। उस हरकत से ज़ाहिर था कि वह विकास से मोहब्बत करने लगी। ऐसी मोहब्बत जिसके बारे में स्वयं भी न जान सकी कि कब इस जज्बे की गिरफ्त में आ गई। अपना सारा जीवन आरज़ू पर कुर्बान कर देने वाला कुर्बान अली अंतिम हिचकी के साथ आरज़ू का हाथ विकास के हाथ में देता हुआ कहता है, अब तुम ही इसके खेवनहार हो। असल हिंदुस्तानी हो तो जिहाद में इसका साथ देने का वादा पूरा करना और सारे जीवन सहेज कर रखना इसे। गुफा की तलाशी लेने पर विकास को नवाब खां का ट्रांसमीटर ऐसी डायरी मिलती है जिसमें आईएसआई के एजेंट के रूप में भारतीय गृह मंत्रालय के टाइपिस्ट गोपाल कृष्ण सावला का नाम पता दर्ज था। विकास ने इसी ट्रांसमीटर पर विजय से संबंध स्थापित किया। अब तक श्री सागर में जो हुआ था उसकी रिपोर्ट दी और गोपाल कृष्ण सावला के बारे में बताया। उधर राजनगर में विजय ने गोपाल कृष्ण सावला को दबोचा, इधर आरज़ू ने विकास के कंधे में फंसी गोली निकाली। गोली तो निकल गई, लेकिन इसी दरमियान कुछ ऐसा हुआ कि आरज़ू विकास के दिलो दिमाग में जा धसी। आरज़ू ने वतन परस्त नौजवानों की मीटिंग ली। उन्हें कुर्बान की मौत, सरदार की हकीकत और विकास द्वारा की गई मदद के बारे में बताया। नौजवान विकास पर विश्वास करने के लिए तैयार नहीं थे, परंतु आरज़ू और विकास के संयुक्त प्रयासों से उन्हें यकीन करना पड़ा। विकास ने घोषणा की, कल सुबह आरज़ू एक युवक के वेश में मेरे और मोंटो के साथ महल में जाएगी। परसों सुबह तक न केवल बाबर और नवाज़ खां आप लोगों की कैद में होंगे, बल्कि श्री सागर की सत्ता पर आरज़ू काबिज होगी। अकेली आरज़ू ने नहीं, सभी वतन परस्त नौजवानों ने विकास पर यकीन किया। मगर अगली सुबह महल में पहुँचते विकास में सभी के विश्वास के परखच्चे उड़ा दिए। उसके साथ मोंटो था। युवक के वेश में आरज़ू थी। नवाज़, बाबर और तीनों सेनाध्यक्षों की महफिल में पहुँचते ही उसने आरज़ू के चेहरे से दाढ़ी मूछे नोची, उसे नवाज़ खां की तरफ़ धकेलता हुआ बोला, संभालो जिहादियों के सरदार को, मेरा मिशन पूरा हुआ, कुर्बान मारा गया, इनका विदेशी आका मारा गया, रहे दल के नौजवान, उनकी गिरफ्तारी की तैयारी करो। आरज़ू हतप्रभ रह गई। विकास की इस हरकत ने मोंटो तक को पागल कर दिया। रिवॉल्वर निकाल लिया उसने और डट गया आरज़ू के फेवर में। विकास से बगावत कर दी उसने। पहले विकास ने समझाने की कोशिश की, मगर जब मोंटो ने एक न सुनी तो उसे भी गिरफ़्तार करने का हुक्म दिया। मगर मोंटो को गिरफ़्तार करना आसान न था। विकास की वजह से आरज़ू को वहाँ से निकाल कर ले जाने में भले ही वह कामयाब न हुआ, परंतु स्वयं लड़ता भिड़ता फरार होने में ज़रूर कामयाब हो गया। विकास ने नवा खान, नवाज़ खान से कहा, आरज़ू को किसी ऐसी जगह कैद करो जहाँ मोंटो न पहुँच सके।
मैं मोंटो को देखता हूँ। नवाज़ खान ने वही किया जैसा विकास चाहता था। रात का वक्त, महल का तहखाना, आरज़ू को उल्टा लटकाया गया था। नवाज़ खान के हाथ में हंटर था। हंटर को आरज़ू के जिस्म इस तरह बरसा रहा था जैसे इंसानी जिस्म पर नहीं, भूसे की बोरी पर बरसा रहा हो। तहखाने में आरज़ू की चीखें गूंज रही थी। यहाँ बाबर और नवाज़ खान ने वही किया जैसा विकास चाहता था। रात का वक्त, यहाँ बाबर और नवाज़ खान के बीच जो बातें हुई उन्हें सुनकर उल्टी लटकी आरज़ू हैरान रह गई। इतनी ज़्यादा कि जीवन में पहले कभी नहीं हुई थी। पता ये लगा कि पंद्रह साल पहले ना आरज़ू के पिता के खिलाफ हुई बगावत में बाबर का हाथ था, ना ही आरज़ू के माँ बाप के कत्ल में वह दिल से नवाज़ खान के साथ था। नवाज़ खान ने उसी समय से बाबर के जिस्म में छोटा सा ऑपरेशन करके एक बम लगा रखा है। उस बम का रिमोट हमेशा नवाज़ खान की जेब में रहता है। नवाज़ तब से आज तक बाबर को इस धमकी के साथ कठपुतली की तरह नचा रहा है कि अगर उसने वैसा नहीं किया जैसा नवाज़ चाहता है तो वह रिमोट का बटन दबाकर उसके परकच्चे उड़ा देगा। ये सारी बातें नवाज़ ने आरज़ू के सामने अपने मुँह से स्वीकार की और साथ ही ये भी स्वीकार किया कि श्री सागर का असली शहनशाह वह है। बाबर तो केवल नाम का शहनशाह है, जिसमें बम लिए घूम रहा बाबर बेचारा उसके इशारों पर नाचने के लिए मजबूर है। नवाज़ का यह सब स्वीकारना था कि तहखाने में चमत्कारी ढंग से विकास और मोंटो प्रकट हुए। मोंटो ने कोई भी मौका दिए बगैर रिमोट अपने कब्जे में किया। विकास ने कहा, ऐसी किसी गड़बड़ी की संभावना मुझे तभी से थी जब कॉन्फ्रेंस हॉल में पहली बार तुमसे मिला। बाबर का नवाज़ से डरे डरे रहना मुझे खटक गया था। इस रहस्य तक पहुँचने के लिए मैंने नाटक किया। तुम उसमें फंस गए। अपनी फतेह के नशे में चूर होकर वह सब बका जो अगर किसी और के द्वारा बताया जाता तो हमें यकीन नहीं आता। सुबह का वह सीन देखने लायक था, जब तीनों सेना अध्यक्षों की मौजूदगी में नवाज़ खान मोंटो के हर हुक्म का पालन कर रहा था। मोंटो कभी उससे उठक बैठक लगवाता, कभी सिर के बल खड़ा होने को कहता तो कभी मुर्गा बनने का हुक्म देता। नवाज़ उसके हर आदेश का पालन कर रहा था, करता भी क्यों नहीं। अब बम उसके जिस्म में था और रिमोट मोंटो के हाथ में। क्षीर सागरीय टीवी पर बाबर का चेहरा प्रकट हुआ। सारी दुनिया के आँसू दुनिया की आँखें उसी स्क्रीन पर जमी थी। बाबर ने जब यह कहा कि पिछले पंद्रह सालों से वे नहीं, नवाज़ खान मुल्क पर शहंशाही कर रहा था और वे उसकी कैद में थे तो दुनिया चौंक पड़ी। फिर अपनी करतूत दुनिया को खुद बताने के लिए नवाज़ को टीवी पर पेश किया गया। नवाज़ ने अपना गुनाह कबूल किया तो दुनिया ने दांतों तले उंगली दबा ली। भारत में रहना और उसके बराबर में बैठा हुआ डुप्लीकेट विकास भी टीवी देख रहे थे। नवाज़ के बाद जब आरज़ू स्क्रीन पर प्रकट हुई तो रहना उछल पड़ी। मोंटो की किडनैपर को वह देखते ही पहचान गई। विकास को फ़ोन मिलाया, विजय ने भी बात मज़ाक में उड़ा दी। रहना हैरान थी। टीवी केंद्र से महल की तरफ़ आते वक्त थल सेना अध्यक्ष ने सबकी नज़रों से बचाकर नवाज़ खां को एक पर्ची पढ़ाई। पर्ची पर लिखा था, आईएसआई आपकी सेवा को तत्पर है। पर्ची पढ़ते ही नवाज़ का दिमाग तेज़ी से काम करने लगा। समझ गया कि थल सेनाध्यक्ष का पेट आईएसआई भर चुकी है। इशारे से उसने थल सेनाध्यक्ष से रिवॉल्वर मांगा। थल सेनाध्यक्ष ने उसकी जेब में रिवॉल्वर सरका, सरका दिया।
जिस वक्त वे महल की बारादारी से गुजर रहे थे, उस वक्त मौका अच्छा समझकर नवाज़ खान ने संगमरमर की एक आदमकद मूर्ति के पीछे जंप लगा दी। जेब से रिवॉल्वर निकाला, उसकी कोशिश रिमोट हासिल करने की थी, जो इस वक्त आरज़ू की जेब में था। आरज़ू अड़ गई। बौखलाकर नवाज़ ने उस पर फायरिंग की, मगर ऐन वक्त पर विकास आरज़ू के सामने आ गया। इधर पलक झपकते ही पाँच गोलियाँ विकास के जिस्म में धसी, उधर आरज़ू ने रिमोट का बटन दबाया। नवाज़ के परखच्चे उड़ गए। थल सेनाध्यक्ष को मोंटो ने धराशायी कर दिया। विकास बुरी तरह जख्मी हो गया था। एंबुलेंस में डालकर उसे फ़ौरन हॉस्पिटल ले जाया गया। डॉक्टरों ने जब ये कहा कि इतना बड़ा ऑपरेशन यहाँ नहीं हो सकता तो आरज़ू ने फ़ौरन भारत ले जाने का फैसला किया और फ़ोन पर झपट पड़ी। राजनगर में रघुनाथ के फ़ोन की घंटी बजी। रिसीवर रैना ने उठाया। दूसरी तरफ़ आरज़ू थी। रैना को उसने मम्मी कहकर पुकारा और कहा कि विकास को पाँच गोलियाँ लगी हैं। वह उसे प्लेन द्वारा भारत ला रही है। ऑपरेशन की तैयारी रखी जाए तो रैना ने कहा, क्या बक रही हो? विकास तो यहाँ है, भारत में, मेरे पास। पहले तो आरज़ू बौखला गई, फिर सब कुछ याद आते ही बोली, नहीं मम्मी, आपके पास जो है वह असली विकास नहीं, उसका डुप्लीकेट है। रैना दंग रह गई। रघुनाथ का रिवॉल्वर ताने विकास के कमरे में पहुँची और इन हालात में सीक्रेट सर्विस का जूनियर जासूस भला कितनी देर खुद को विकास दर्शाए रख सकता था। रैना ने उसके चेहरे से विकास का फेस मास्क नोच लिया। पूछा कि ये सब किसके कहने पर किया तो जूनियर जासूस ने विजय का नाम ले दिया। अब सुलगती रैना विजय की कोठी पर पहुँची और कहर बनकर विजय पर टूट पड़ी। दोनों हाथों से उसका गिरेबान पकड़कर झंझोड़ती चीखी, तुम ही हो जो विकास को जाने किन चक्रों में उलझाए रखते हो। अगर मेरे बेटे को कुछ हो गया तो मैं तुझे माफ़ नहीं करूँगी। उसे गोलियाँ लगी हैं, पूरी पाँच गोलियाँ। सुनते ही विजय उछल पड़ा। रैना से पूरी बात पूछी उसने और मामला समझ में आते ही एंबुलेंस लेकर एयरपोर्ट की तरफ़ दौड़ा। श्रीसागर से आने वाला प्लेन जब लैंड हुआ तो एयरपोर्ट पर विजय के अलावा सीक्रेट सर्विस के सभी मेंबर्स ठाकुर साहब, रैना और रघुनाथ थे। उधर युद्ध स्तर पर विकास को हॉस्पिटल पहुँचाने की तैयारियाँ की जा रही थी। इधर रैना के पैर पकड़े आरज़ू गिड़गड़ा उठी, मेरे विक्की को बचा लो मम्मी, बड़ी मुश्किल से लाई हूँ यहाँ तक। आनन फानन में काफिला अस्पताल पहुँचा। बड़ी मुश्किल से विकास की जान बचाई जा सकी। सबकी आँखों में खुशी की चमक दमक उठी। यह चमक विजय की आँखों में भी थी, मगर उस चमक में कई उलझन का भाव भी था। मोंटो को अकेले में ले जाकर उसने विस्तृत रिपोर्ट मांगी। श्रीसागर में जो कुछ हुआ था, मोंटो ने अपनी डायरी में लिखकर उसे दिया। इधर विजय ने डायरी पढ़ी, उधर उसकी पेशानी पर चिंता की लकीरों ने मकड़ी का जाल बुन लिया। पाँच दिन बाद गुप्त भवन में विजय और अजय, यानी ब्लैक बॉय के बीच जो बातें हुई, उन्होंने ब्लैक बॉय को बुरी तरह बेचैन कर दिया। विजय ने कहा था कि मोंटो की डायरी पढ़कर लगता है दिल जला आरज़ू की मोहब्बत के लपेटे में आ चुका है और देर सवेर उससे शादी करना करना चाहेगा। ब्लैक बॉय ने कहने की कोशिश की, शादी हो ही जाए तो क्या बुराई है? विजय भड़क उठा। वह किसी कीमत पर यह शादी नहीं होने देना चाहता था। उसने कारण बताए। ब्लैक बॉय सहमत हुआ।
प्यार, मोहब्बत और शादी के संबंध में विकास विजय के विचारों से परिचित था। वह जानता था कि विजय गुरु शादी के लिए सहमत नहीं होंगे। फिर भी ऑपरेशन के दस दिन बाद आरज़ू को साथ लिया वह विजय की कोठी पर पहुँचा। विकास ने साफ़ शब्दों में आरज़ू से प्यार हो जाने और शादी की बात कही। उस समय वह चकित रह गया जब विजय ने जरा भी विरोध नहीं किया। उल्टा ये कहा कि उसे उसके फैसले पर खुशी है। चार दिन बाद रैना और आरज़ू कोठी में अकेली थी। रघुनाथ का फ़ोन आया। उसने रैना को रेलवे क्रॉसिंग पर पहुँचने के लिए कहा। रैना का कोठी से जाना था कि अशरफ, विक्रम और नाहर और आशा ने अकेली आरज़ू को घेर लिया। कनपटी पर रिवॉल्वर के दस्ते की चोट पड़ी। ये वार अशरफ ने किया था। आरज़ू बेहोश हो गई। जिस्म आशा की बाहों में झूल गया। उसी समय वहाँ चीफ प्रकट हुआ। उसने कहा, तुम सब जाओ, आरज़ू को हम ले जाएँगे। सभी ने हुक्म का पालन किया, मगर कोई न जान सका कि चीफ के लिबास में विजय था। विजय गुप्त भवन में दाखिल हुआ। कंधे पर बेहोश आरज़ू, पीछे पीछे ब्लैक बॉय बार बार मिन्नत करता हुआ कि आरज़ू की जान बख्श दे। विजय मानने को तैयार नहीं है। उसके ख्याल से ये मुसीबत तब तक नहीं टलेगी जब तक आरज़ू ज़िंदा है। दोनों में बहस होने लगती है। बहस चली रही है कि रिसेप्शनिस्ट विकास के आगमन की सूचना देती है। विजय तेज़ी से आरज़ू के बेहोश जिस्म को छुपा देता है। विकास आता है, उस पर जैसे खून सवार है। कहता है कि किसी ने आरज़ू को किडनैप कर लिया है। विजय पूछता है, किसने? विकास कहता है, ये तुम पता लगाओ गुरु, मेरा काम उसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े करना है। विजय अनजान बनकर उससे पूरी बात पूछता है। विकास बताता है, डैडी का कहना है कि ना मम्मी को उन्होंने कोई फ़ोन किया, ना ही रेलवे क्रॉसिंग पर बुलाया। उधर मम्मी जब क्रॉसिंग पर पहुँची तो पापा नहीं मिले। इस बीच आरज़ू किडनैप कर ली गई। विजय ने फ़ौरन कहा, इसका मतलब किडनैपर वो है जिसने तुला राशि के नाम से फॉल्स फ़ोन किया और ये किसकी हरकत है अभी पता करते हैं। कहने के साथ उसने टीडीएम को फ़ोन मिलाया। पता करके विकास को बताया कि ये फ़ोन इंस्पेक्टर गोखले ने किया था, जो बेकरी से मोन्टो का बर्थडे केक लाया था। विजय विकास गोखले के फ्लैट पर पहुँचे। विकास बाज की तरह टूट पड़ा गोखले पर। उसका दरिंदे वाला रूप सामने था। ताजे ब्लेड से टॉर्चर करते वक्त उसने बार बार गोखले से आरज़ू का पता पूछा। बेचारा गोखले, पता होता तो बताता। नतीजा स्पष्ट था। विकास द्वारा टॉर्चर होता होता वह अल्लाह को प्यारा हो गया। इस बीच विजय ने गोखले के फ्लैट की तलाशी ले डाली। एक डायरी में फुरारी मारता बोला, ये काम आईएसआई का लगता है दिल जले। विकास ने पूछा, ऐसा कैसे कह सकते हो? ये डायरी देखो। डायरी उसकी तरफ़ उछालते हुए विजय ने कहा, गोखले आईएसआई का मेंबर था। इसमें आईएसआई के दूसरे एजेंटों के नाम, पते और फ़ोन नंबर दर्ज है। विकास ने डायरी ली, फ्लैट में मौजूद फ़ोन पर एक नंबर डायल करना चाहा, परंतु फ़ोन डेड पड़ा था। विकास ने झुंझलाकर रिसीवर क्रैडल पर पटका। वापस जाने के लिए विजय के साथ दरवाजे की तरफ़ लपका और फिर अचानक ठिठका। विजय ने पूछा, लेकिन गुरु, ये फ़ोन तो डेड पड़ा है, फिर इस नंबर से डैडी की आवाज़ में फ़ोन कैसे किया गया? विजय के मस्तिष्क में धमाका हुआ, बात टाल गया वह, मगर सवाल विकास के दिमाग में अटक अटक चुका था। घर पहुँचते ही वापस टीडीएम को फ़ोन किया। टीडीएम ने कहा कि उसने विजय को गोखले के फ़ोन का नंबर नहीं बताया था तो विकास उछल पड़ा। पूछा, क्या नंबर बताया था आपने? और जवाब में टीडीएम ने जो नंबर बताया उसे सुनकर विकास के दिमाग में असंख्य विस्फोट हुए। वह नंबर विजय का था। पलक झपकते विकास समझ गया कि विजय ने उसे गलत इन्फॉर्मेशन दी।
साफ़ ज़ाहिर था आरज़ू को खुद विजय ने किडनैप किया है। विकास एक झटके से खड़ा हो गया। रैना ने उसे रोकना चाहा, परंतु जलजले का ही रुका करते हैं। गड़बड़ हो गई काले लड़के। हड़बड़ाए हुए विजय ने गुप्त भवन में कदम रखा। जल्दी से डेथ चैम्बर का दरवाज़ा खोलो। आरज़ू का क्रियाक्रम फ़ौरन करना होगा। विजय की हड़बड़ा देखकर ब्लैक बॉय बौखला उठा। क्या हुआ सर? उस साले गोखले का फ़ोन खोखला हुआ पड़ा था। योजना बनाते वक्त हमने इस बात पर गौर नहीं किया। दिल जले को पता लग गया है कि फ़ोन डेड पड़ा है। पूछ रहा था इस फ़ोन से घर पर कॉल कैसे की गई होगी गुरु? मैंने पहले ही कहा था सर, ब्लैक बॉय के सिर पर मानो बम फटा। क्राइम भले ही चाहे कितनी भी, जितनी होशियारी से किया जाए, कहीं ना कहीं कोई ना कोई पॉइंट छूट जाता है। अगर उसे पता लग गया तो? पता तब लगेगा जब वह दिमाग लड़ाएगा, और ये चीज़ें उसके पास है नहीं। वैसे भी हमने आईएसआई के नाम पते वाली डायरी पकड़ा दी है। उन्हीं से पूछताछ करने और लाशों की चीर फाड़ करने से फुर्सत नहीं मिलेगी उसे। ब्लैक बॉय के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ती रहीं। उसके सच्चाई तक पहुँचने से पहले हम बाँस ही नहीं छोड़ेंगे तो बांसुरी साली बजेगी कैसे? कहने के साथ उसने वो बटन दबाया जिसके दबते ही सरसराहट के साथ दीवार एक तरफ़ हट गई। आरज़ू टॉर्चर चेयर पर ज्यों की त्यों पड़ी थी, बेहोश। विजय आगे बढ़ा और एक बटन दबाया। सरसराहट के साथ डेथ चैम्बर की एक और दीवार अपने स्थान से हट गई। अब एक विद्युत शवदाह गृह जैसा चैम्बर नज़र आ रहा था। विद्युत टेबल की तीन हीट रॉड सुलगी हुई थी, बाकी ऑफ़ थी। विजय ने आरज़ू के जिस्म को टॉर्चर चेयर से उठाकर कंधे पर लादा, जबड़े बीचे चेहरे पर दृढ़ता के भाव लिए विद्युत टेबल की तरफ़ बढ़ा। उसका इरादा भाप कर काँप गया ब्लैक बॉय, लपकता हुआ चीखा, सर सर, ये क्या करने जा रहे हैं आप? किस्सा खत्म, स्ट्रेचर बाहर खींचते हुए विजय ने कहा, लेकिन सर, ब्लैक बॉय के तिरपन काँप गए, मत कीजिए ऐसा अनर्थ। तब तक अनर्थ ही होता रहेगा काले लड़के जब तक ये ज़िंदा रहेगी। कहने के साथ उसने आरज़ू को स्ट्रेचर पर डाला, स्ट्रेचर को सरका कर हीटर के अंदर करता हुआ बोला, ये खत्म तो सारे संकट खत्म। दिल जला हमसे लड़ेगा भी तो किसके लिए? ब्लैक बॉय उसके कदमों में गिर गया, गिड़गिड़ा उठा, मैं आपके पैर पकड़ता हूँ सर, जीवन में कभी कुछ नहीं मांगा, पहली बार कुछ मांग रहा हूँ, ये भीख दे दीजिए, फैसला बदल दीजिए, इसे बख्श दीजिए, ये मर गई तो विकास। काले लड़के, विजय के मुँह से ऐसी गुर्राहट निकली जैसी ब्लैक बॉय ने पहले कभी नहीं सुनी थी। तुम जज्बाती हो रहे हो, भावनाओं में बह रहे हो, होश में लाओ खुद को। आज तुम्हारा ये रूप देखकर हमें अपने फैसले पर गिलानी हो रही है। जब तुम्हें चीफ बनाया था, इंडियन सीक्रेट सर्विस का चीफ वो शख्स हरगिज़ नहीं बन सकता जिसके पास दिल हो। कहने के साथ उसने वह स्विच ऑन कर दिया जिसके ऑन होते ही हीटर की सभी रॉडें गर्म होने लगी। सर सर, ब्लैक बॉय सिर पटकता रहा, परंतु फैसला विजय का था और बदल नहीं सकता था। एक मिनट गुजरा, दो, तीन, चार और पाँच मिनट गुजर गए। हीटर की सभी रॉडें दहक कर सुर्ख हो गई। आरज़ू का जिस्म सुलगने लगा। गुप्त भवन में रिसेप्शनिस्ट की आवाज़ गूंजी, मिस्टर विकास आ रहे हैं सर।
ब्लैक बॉय बुरी तरह हड़बड़ा गया। विजय विद्युत शवदाह गृह चैम्बर से बाहर निकला। बौखलाया हुआ ब्लैक बॉय साथ था। विजय के बटन दबाते ही दीवार सरसराकर अपने स्थान पर फिक्स हो गई। गुरु गुरु, ऑफ़िस में दाखिल होते विकास की आवाज़ नहीं बता दिया कि वह किस मूड में ब्लैक बॉय की ज़ुबान मानो तालू से जा चिपकी। विकास का सारा वजूद सुलगता साफ़ नज़र आ रहा था। विजय ने पूछा, क्या बात है दिल जले? दिमाग का फ्यूज उड़ाए क्यों घूम रहे हो? विकास के होठ नहीं हिले मगर आँखें बोल रही थी। इस तरह घूर रहा था वह विजय को जैसे ज़िंदगी में पहली बार देख रहा हो। क्या हुआ प्यारे? क्यों है तुम्हारी आँखों में सैकड़ों नज़ारे? विकास के होठ हिले तो हलक से भेड़िए किसी गुर्राहट निकली। आरज़ू कहाँ है? विजय एक क्षण में समझ गया कि झूठ बोलने से लाभ नहीं है। वह हो चुका है जिसका उसे डर था और सच्चाई बताने का फैसला करते ही विजय के जिस्म की समस्त नसें तन गई। चेहरे के जर्रे जर्रे पर दृढ़ता के भाव, दृढ़ता की सुर्खी काबिज हो गई। जबड़ों के मसल्स फूलने पे चखने लगे। जवाब दो गुरु, विकास दहाड़ा, मुझे आरज़ू चाहिए। तो ले, कहने के साथ विजय ने वापस बटन दबाया। डेथ चैम्बर में विद्युत शब्दा गृह के बीच की दीवार हट गई। विकास के चेहरे पर हौलनाक भाव थे। विजय आगे बढ़ा, विद्युत टेबल के नज़दीक पहुँचा, स्ट्रेचर बाहर खींचा। आरज़ू का जिस्म राख में तब्दील हुआ पड़ा था। ये रही तेरी आरज़ू, विजय ने सपाट लहजे में कहा। उठा और फूट यहाँ से। गुरु, विकास इतनी ज़ोर से दहाड़ा कि गुप्त भवन की इमारत थरथरा उठी। खामोश! विजय की दहाड़ किसी तरह उससे कम नहीं थी। वो और होंगे जो तेरे चीखने चिल्लाने से दहशत खा जाएँ। मैं तेरा गुरु हूँ, वो गुरु जिसने तेरी रगों में खून की जगह फौलाद भरा है। और आज आज तू उसी फौलाद से मुझे डराना चाहता है? मुझे? विकास देखता रह गया विजय को। उस विजय को जिसे यकीन उसने आज पहली बार देखा था। इसमें शक नहीं कि धधकता ज्वालामुखी ज्वालामुखी विकास के चेहरे पर साफ़ नज़र आ रहा था, परंतु विजय का रौद्र रूप देखकर एक लफ्ज मुँह से नहीं निकला, जबकि विजय ने सुलगते स्वर में कहा, आवाज़ नीची रखो, कूड़े के इस ढेर को उठाओ, बेहतरी चाहते हो तो इस घटना को हमेशा के लिए भूल जाओ। विकास की आँखें भर गईं, भर आईं। विजय के चेहरे पर से नज़रें हटाकर स्ट्रेचर पर पड़ी राख को देखा। आँखों में तैरते आँसू मानो खून के कतरों में तब्दील हो गए। पुनः विजय की तरफ़ देखते हुए पूछा उसने, क्या आप सच कह रहे हैं गुरु? क्या ये सचमुच मेरी आरज़ू की राख है? क्यों? विजय ने पूछा। अपनी जानो जिगर को पहचानने तक में तकलीफ़ हो रही है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि आप ऐसा नहीं कर सकते। मैं अच्छी तरह जानता हूँ। आप सब कुछ कर सकते हैं अंकल, मगर अपने बेटे का सीना चाक नहीं, चाक चाक नहीं कर सकते। बहुत खूब। तू हमारे मंसूबे के परखच्चे उड़ा सकता है। हमारी जीवन भर की कमाई किसी लड़कों की जुल्फ़ों में उलझ कर गंवा सकता है। तू हमारे दिल के टुकड़े टुकड़े कर सकता है, मगर हम एक लड़की को राख के ढेर में नहीं बदल सकते। बात किसी लड़की की नहीं गुरु, आरज़ू की है। हमारे लिए तो वह दुनिया की किसी लड़की से अलग नहीं थी, मगर आप जानते हैं मेरे लिए है। है नहीं बेवकूफ़ थी। है नहीं बेवकूफ़ थी। विजय ने राग की तरफ़ इशारा किया, अब नहीं है, मैं नहीं मान सकता। आप मेरा इम्तहान ले रहे हैं। देखना चाहते हैं कि अगर आप आरज़ू को मार डालें तो मुझ पर क्या प्रतिक्रिया होगी। तू पागल हो गया दिल जले, हम पर विश्वास नहीं तो काले लड़के से पूछ। विकास फिरकरी की तरह ब्लैक बॉय की तरफ़ घूमा, जज्बाती सर में बोला, आपको मेरे अंकल की कसम।
आपको मेरी कसम अंकल, गुरु के हुक्म पर झूठ मत बोलना। मेरे सिर पर हाथ रखो, कसम खाकर कहो मेरी, क्या ये आरज़ू, क्या ये राख आरज़ू की है? आंखों में आंसू लिए ब्लैक बॉय ने हाँ में गर्दन हिलाई। नहीं नहीं। ब्लैक बॉय को तेज धक्का देकर विकास यूं चीखा जैसे माँ जवान बेटे की लाश देखकर चीखी हो। पीछे हटते हुए उसने दोनों हाथों से अपना चेहरा ढांप लिया और दहाड़ मार मार कर रो पड़ा। रोता रोता अपने स्थान पर बैठता चला गया वह। ब्लैक बॉय के आंसू पलकों से कूद कर गालों पर ढलक आए। विजय पत्थर की मूर्ति की मानिंद खड़ा था। एकाएक विकास को जाने क्या सूजी की बाज की तरह झपटा। दोनों हाथों से विजय का ग्रेबान पकड़ा और जुनूनी अवस्था में चीखा, क्यों किया आपने ऐसा? क्यों मारा मेरी आरजू को? उसने क्या बिगाड़ा था आपका? वह हिंदुस्तान से इस देश का बेटा छीनना चाहती थी। कौन कहता है ये? विकास ने झंझोड़ा। कौन कहता है? हम कहते हैं। विजय ने हर लफ्ज चबाया। हम। कैसे? ये घटिया बात कैसे सोच ली आपने? मुल्क की खिदमत वो कर सकता है जो भावुक ना हो, अपने पीछे रोने वाला ना पाले। वे नहीं जिनके ख्यालों में दो बीवी ख्यालों में दो बीवी बसी हों, जहन में बच्चों की लाइन चकराती हो। मुझसे कहा क्यों नहीं कि आप कि आप कि ये आप ये चाहते हैं? सीधे सीधे आरजू की हत्या का फैसले कर कैसे कर लिया आपने? जब मैं आपके पास आया तो। अपनी बेवकूफ़ी हम पर थोपने की कोशिश मत करो। हम पूछते हैं शादी का प्रस्ताव लेकर हमारे पास आई क्यों थे? क्या तुम्हें नहीं मालूम था कि प्यार, मोहब्बत और सीक्रेट एजेंट एजेंट की शादी के बारे में हमारे क्या विचार हैं? क्या तुम नहीं जानते थे कि वर्षों पहले हमने आशा से शादी क्यों नहीं कर ली? क्यों नहीं अपने पीछे बच्चों की लाइन लगा ली? विकास देखता रह गया उसे। इसमें शक नहीं कि उसे जवाब नहीं सूझा था। कुछ देर आंसू भरे चेहरे से देखता रहा, फिर बोला, मान भी लूँ कि उस प्रस्ताव के साथ मेरा आपके पास पहुंचना बेवकूफ़ी थी, तब भी आरजू को क्यों मारा आपने? उसका क्या कसूर था? मेरी बेवकूफ़ी की सज़ा उसे देने का क्या हक था आपको? हम तुम्हारे हर सवाल का जवाब देने के पाबंद नहीं हैं। दिल जले, हमने वो किया जो ठीक लगा, और आरजू को मार डालना आपको ठीक इसलिए लगा क्योंकि आपने सोचा आरजू की मौत के बाद क्या कर सकेगा विकास। ज़्यादा से ज़्यादा रोएगा, तड़पेगा, चीखेगा, चिल्लाएगा। हत्यारा कोई और होता तो शायद चीर फाड़ भी डालता, मगर आपका, अपने गुरु का, अपने अंकल का क्या करेगा? मार तो सकता नहीं। यही सोचा था ना आपने? बिल्कुल यही सोचा था दिल जले। काले लड़के को वहम ज़रूर था कि तुम Bhasmasur बन जाओगे, हमें भस्म करने का फैसला करोगे और हम एकाएक धिक्कार भरी मुस्कान के साथ विकास ने विजय का गिरेबान छोड़ दिया। थोड़ा पीछे हटा, बोला, ना आपने कभी प्यार किया है, ना प्यार करने वालों को समझ सकते हैं। मतलब? विजय की आंखें सुकड़ी। विकास ने एक झटके से रिवॉल्वर निकाल ली और बोला, जैसे मैं जानता था कि आप सीक्रेट एजेंट की शादी पसंद नहीं करते, वैसे ही आप भी जानते हैं गुरु, विकास का सिद्धांत खून का बदला खून है। जबड़े कस गए विजय के, गुर्राया, अगर काले लड़के का सोचना सही था तो कानों में तेल डालकर सुन दिल जले। हम शंकर की तरह जान बचाने के लिए Bhasmasur के सामने से भागने वाले नहीं हैं। सामने खड़े हैं तेरे, सीना भी तान दिया है। एक अदनी सी लड़की के बदले हमारी जान लेना चाहता है तो चला गोली। स, सर, ब्लैक बॉय ने बीच में आना चाहा।
हट जा काले लड़के, विजय ने उसे अपने और विकास के बीच से हटाते हुए कहा, देखने तो दे कि जिसे हम आज़ाद भगत सिंह बनाना चाहते थे, देखते ही देखते वह रोमियो कब बन गया। चला मजनू, चला गोली। सिद्ध कर कि मोहब्बत वो नहीं होती जो हमने तेरे पैदा होने से आज तक तुझसे की, बल्कि मोहब्बत सिर्फ़ वो होती है जो एक लड़की लड़के से या लड़का लड़की से करे। मरते वक्त दुख रहेगा तो केवल ये कि हम तेरा ये पतन देखने से पहले क्यों नहीं मर गए। आप गलत सोच रहे हैं गुरु, जहरीले स्वर में विकास कहता चला गया। ये रिवॉल्वर मैंने आपका खून बहाने के लिए नहीं निकाला। उस शख्स को मैं मार भी कैसे सकता हूँ? सारी ज़िंदगी जिसके चरण स्पर्श किए, जिसकी पूजा की और जिसके कर्ज से मेरा रोम रोम विदा पड़ा है। तो तेरे सिद्धांत का क्या होगा? कैसे लेगा तू खून का बदला खून से? ऐसे कहने के साथ विकास ने रिवॉल्वर की नाल अपनी कनपट्टी पर रखी और धाय! गुप्त भवन गूंज उठा। पलक झपकते ही विकास ने ट्रिगर दबा दिया था। विजय उसका इरादा भाप चुका था। नहीं, उधर ब्लैक बॉय हलक फाड़कर चिल्लाया। इधर विजय ने गोरिल्ले की तरह विकास पर जंप लगाई थी। एक्शन करने में विजय को पल के सौवें हिस्से की भी देर हो जाती तो जो गोली अब गुप्त भवन की छत में लगी थी, वह विकास के प्राण पखेरु उड़ा चुकी होती। विकास अब भी चीख रहा था, छोड़ दो छोड़ दो मुझे। उसकी रिवॉल्वर वाली कलाई को उमेटते विजय ने तेज झटका दिया। रिवॉल्वर हाथ से निकलकर दूर जा गिरा। विजय दोनों हाथों से उसका गिरेबान पकड़कर ज़ोर ज़ोर से झंझोड़ता हुआ दहाड़ा, ये क्या बेवकूफ़ी है दिल जले, होश में आ, होश में आ, मुझे मर जाने दो गुरु। विजय निरंतर उसके बंधन से आज़ाद होने के लिए मचलता चीखा, खून का बदला खून है, आरज़ू नहीं तो मैं भी नहीं। चटाक! विजय ने भरपूर ताकत से उसके गाल पर एक चांटा मारा, कुर्राया, नालायक, बेवकूफ़, आरज़ू ही तेरे लिए सब कुछ हो गई, हम कुछ नहीं हुए, तेरे माँ बाप कुछ नहीं हुए, ये देश कुछ नहीं हुआ, जिसकी हिफाजत के लिए तेरा निर्माण हुआ था। आरज़ू बेगुनाह थी गुरु, वो मासूम थी। उस बेचारी को तो मालूम भी नहीं था कि जिससे वो मोहब्बत करने लगी है उससे मोहब्बत करना गुनाह है, मेरे कारण, केवल मेरे कारण मरना पड़ा उसे। मैं अपनी आत्मा पर उसकी मौत का बोझ लेकर ज़िंदा नहीं रह सकता। कहने के साथ उसने इतना तेज झटका दिया कि विजय जैसा शख्स लड़खड़ा कर विपरीत दिशा में जा गिरा। ब्लैक बॉय ने झपट कर विकास को पकड़ना चाहा, परंतु विकास जुनूनी अवस्था में था। ऐसी अवस्था में जिस्मानी ताकत कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। एक ही ठोकर में उसने ब्लैक बॉय को दूर उछाल दिया। फर्श पर जंप लगाई, रिवॉल्वर उठाया, कनपटी की तरफ़ ले जा ही रहा था कि विजय चीखा, रुक जा मजनू की औलाद, शरबती आँखों वाली ज़िंदा है। ट्रिगर पर कसती विकास की उंगली ठिठकी, चीखा, झूठ, ये सच है दिल जले, आप मुझे बचाने के लिए। काले लड़के, उसकी बात पूरी होने से पहले विजय ब्लैक बॉय से बोला, रांझे की इस दुम को बचाना चाहता है तो शरबती आँखों वाली के दर्शन करा। ब्लैक बॉय इस तरह आँखें फाड़े विजय को देख रहा था जैसे उसके सिर पर सींग उगाए हों। कनपट्टी पर रिवॉल्वर रखे विकास समझ समझने की कोशिश कर रहा था कि विजय की बात में दम है या नहीं। विजय ने ब्लैक बॉय से कहा, दीदे फाड़ फाड़ कर हमें क्या देख रहे हो प्यारे, दिल जले को इसकी जानो जिगर से मिलाओ, नहीं तो हाथ से गया लड़का।
ब्लैक बॉय को झटका सा लगा। विकास की तरफ़ पलट कर बोला यह सच है विकास, आरज़ू ज़िंदा है। रिवॉल्वर तब तक कनपटी से नहीं हटेगा जब तक मैं उसे देख नहीं लूँगा। ब्लैक बॉय ने झपट कर बटन दबाया। चैम्बर की दाहिनी दीवार सरक कर अपने स्थान से हट गई। एक कुर्सी के साथ बंधा आरज़ू का बेहोश जिस्म साफ़ नज़र आ रहा था। आरज़ू! विकास ने रिवॉल्वर एक तरफ़ फेंका। दीवानगी के आलम में कुर्सी की तरफ़ दौड़ा। आरज़ू बेहोश थी। विकास इस तरह उसके चेहरे को टटोलने लगा जैसे खुद को यकीन दिला रहा हो कि उसके हाथ आरज़ू के ही चेहरे पर गर्दिश कर रहे हैं। इस बीच विजय विकास का रिवॉल्वर उठा चुका था। ब्लैक बॉय आँखों में हैरत लिए अभी तक विजय को देख रहा था। उस विजय को जिसने विकास की तरफ़ बढ़ते हुए कहा, अच्छी तरह चेक कर ले दिलजले, कोई मेकअप, कोई फेस मास्क नहीं है। मैं जानता था गुरु, मैं जानता था आप आरज़ू को नहीं मार सकते, लेकिन सर, आपको कैसे मालूम है कि आरज़ू ज़िंदा है? मारे हैरत के ब्लैक बॉय का बुरा हाल था, इसे तो मैंने इसकी मेहरबानी से मालूम था। विजय ने रिवॉल्वर से कनपट्टी ठकठकाने के बाद अपनी आँखों की तरफ़ इशारा किया और इनसे देखा मतलब फाइव स्टार होटल के स्विमिंग पूल में भरे पानी जितना साफ़ है, विजय कहता चला गया। हम शरबती आँखों वाली को किडनैप करके यहाँ लाए, इसे फिनिश करने का अपना फैसला सुनाया तो मैं विरोध करना चाहिए था, किया। हमारी ठिठोली चली रही थी कि दिल जला धमका। हमने टीडीएम को फ़ोन किया, हालाँकि उधर से सही नंबर बताया जा रहा था, मगर दिल जले को गलत नंबर लिखवाया। क्यों? आखिर क्यों गुरु? ताकि तुम गोखले का तिया पाचा कर दो। उस बेचारे को किस जुर्म की सज़ा दिलाई आपने? भारत में रहकर भारतीय होकर आईएसआई के लिए काम करने की, यानी वह आईएसआई का एजेंट था। यह बात हमें गोपाल कृष्ण सावला के यहाँ से मिली। उस डायरी ने बताई जिसमें भारत स्थित आईएसआई के एजेंट्स के नाम, पते और फ़ोन नंबर है। और दूसरी डायरी आपको गोखले के फ्लैट से मिली जो इस वक्त मेरे पास है। गलत, विजय ने कहा। गोखले के फ्लैट से कोई डायरी नहीं मिली। वह वही डायरी है जो गोपाल कृष्ण सावला की कोठी से मिली थी। केवल तुम्हें भरमाने के लिए हमने डायरी गोखले के यहाँ से बरामद बताकर तुम्हारे हवाले की। क्यों? ताकि तुम आईएसआई को आरज़ू की किडनैपर मानकर भारत में स्थित उनके सभी एजेंट्स की वह गत बना दो जो कि गोखले ने, गोखले की बनाई। जबकि वास्तव में आप आप मार डालना चाहते थे आरज़ू को। ये तुमसे किस बेवकूफ़ ने कहा? कभी क्या छोड़ी आपने? विकास ने एक एक शब्द चबाया। हालाँकि अजय अंकल पूरी बात नहीं कह पाए, मगर मैं समझ चुका हूँ। आपने अपनी तरफ़ से आरज़ू को ही राख का ढेर बनाया था। वो तो अजय अंकल की कारगुजारी से। ये कारगुजारी करने का मौका तेरे अंकल को हमने दिया बेटे। गोखले का नाम सुनते ही तू उसके फ्लैट की तरफ़ लपका। हमें तेरे साथ चिपकने की कोई ज़रूरत नहीं थी, मगर चिपके, इसलिए चिपके ताकि काले लड़के को कारगुजारी करने का पूरा मौका मिले। हैरत में डूबे ब्लैक बॉय ने पूछा, आपको कैसे मालूम था कि आपकी गैर हाजिरी में मैं ऐसी कोई कारगुजारी करूँगा ही करूँगा? हमने हालात क्रिएट किए काले लड़के, और जब विजय दी ग्रेट हालात क्रिएट करते हैं तो वही होता है जो हम चाहते हैं। विजय के होठों पर मुस्कान थी, जरा सोचो, दिलजले के आने से पहले हम तुम्हारे दिमाग में बैठा चुके थे कि हम आरज़ू को खलास कर देने के लिए देने के निश्चय पर दृढ़ हैं, जबकि तुम किसी हालात में ऐसा नहीं चाहते थे। ऐसे हालात में अपनी चाह पूरी करने के लिए मौका मिलने पर तुम और कर भी क्या सकते थे?
वही ना जो हमने चाहा, यानी इधर हम दिलजले के साथ गोखले के फ्लैट की तरफ़ निकले, उधर तुमने भारत स्थित आईएसआई की एक एजेंट को दबोचा, बेहोश किया और आरज़ू बनाकर टॉर्चर चेयर पर डाल दिया, ताकि जब दिल जला तुम्हारी कल्पनाओं के मुताबिक Bhasmasur बन जाए तो उसे आरज़ू के ज़िंदा होने की बात बताकर शांत कर सको। ये बात मेरे सामने दिल जले को इसलिए नहीं बताना चाहते थे क्योंकि मुझसे छुपकर तो ये काम तुमने अपनी समझ से, समझ में किया ही था। यानी आपको स्ट्रेचर पर रखने से पहले मालूम था कि वह आरज़ू नहीं है। हमारे थोबड़े पर आँखें फिटका लड़के बटन नहीं, विजय ने कहा। तुम्हारे द्वारा जल्दी जल्दी किया गया मेकअप हमें धोखा नहीं दे सकता था। सोचो, अगर मालूम ना होता कि हमने आरज़ू को नहीं आईएसआई की जासूस को राख में तब्दील किया है तो मौका आते ही खुद कैसे कह सकते थे कि दिल जले को आरज़ू से मिला कहना इसलिए पड़ा क्यों, क्योंकि नहीं जानते थे कि आरज़ू को तुमने कहाँ रखा है। लेकिन विकास ने पूछा, इस सब का फ़ायदा क्या हुआ गुरु? कुछ नहीं, विजय ने मुँह पिचका दिया। फिर विकास के मस्तक पर बल पड़ गए। किया क्यों? विजय ने बात उड़ा देनी चाहिए। फोड़ा निकला था सर में। चुहल की थी तुमसे। नहीं, विकास की छठी इंद्रिय सतर्क हो गई। मैं नहीं मान सकता कि आपने ये सब बगैर किसी बड़े मकसद के किया। वजह तो थी प्यारे। विजय ने खूसट बुड्ढे की तरह गर्दन हिलाई। मगर अब नहीं है, और जो है ही नहीं, कभी थी, उसे बताने से क्या लाभ? फिर भी मैं जानना चाहता हूँ। क्या जानना चाहते हो? आपने आरज़ू का अपहरण क्यों किया? फरमा तो चुके प्यारे, तुम्हारे कर कलमों से आईएसआई के एजेंट्स का विकास उसकी बात पूरे होने से पहले गुर्रा उठा। यह आधा सच हो सकता है गुरु, पूरा सच नहीं है। ऐसा क्यों? ये काम तो आप मुझसे बगैर आरज़ू को किडनैप किए भी करा सकते थे। गोपा, गोपाल कृष्ण सावला के यहाँ से मिली डायरी मुझे पकड़ाकर हुक्म देते कि इन सब का सफाया होना है तो क्या मैं आपके हुक्म का पालन नहीं करता? ज़रूर करते मगर मगर इससे आरज़ू के सिर पर मंडराता आईएसआई का खतरा खत्म नहीं होता। कैसा खतरा? आरज़ू आईएसआई के एजेंट नंबर वन नवाब खां की हत्यारी है। पाकिस्तान से गोखले को ऑर्डर मिला था कि किसी भी तरह आरज़ू को ख़त्म कर दो। हमने सोचा, इन हालात में शरबती आँखों वाली तुला राशि की कोठी में सुरक्षित नहीं है। और आप इसे सुरक्षित जगह ले आए। यह है पूरा सच। तुम्हारे बच्चे जिए दिल जले, दांत गड़ा गड़ा कर तुम्हारा खून पिए। नहीं गुरु, विकास ने उसे तीखी नज़रों से घूरा। पूरा सच ये भी नहीं है। यानी अगर ये पूरा सच है तो आपने खुद को मेरी नज़र में आरज़ू का हत्यारा साबित करने की कोशिश क्यों की? मुझे इस भ्रम में क्यों डालना चाहे कि आपने आरज़ू की हत्या कर दी है? एक एक शब्द पर ज़ोर देता विकास कहता चला गया। बात अगर सिर्फ़ आरज़ू को सुरक्षित स्थान पर ले जाने की थी तो वह आप कर ही चुके थे। फिर मुझे लगता है तो पूरी रामायण सुने बगैर बाज नहीं आएगा। ऐसा ही समझ लीजिए। तो सुन, विजय ने जैसे मजबूर होकर कहा, आईएसआई ने आरज़ू के बचाव और आईएसआई के खात्मे के साथ हम तुझे उस प्रेम जाल से भी निकालना चाहते थे जिसमें तू फंस गया है। पूरा सच यही है कि हम तेरी शादी नहीं चाहते।
सोचा था हमारे हाथों आरज़ू का खात्मा हुआ समझकर तू रोए, गिड़गिड़ाए, चीखे, चिल्लाए और तड़पे भले ही, चाहे जितना, मगर हमसे बदला लेने की बात सोच तक नहीं सकता। फिर फिर क्या? आरज़ू का क्या करते? जब तुझे यकीन हो जाता कि आरज़ू हमारे हाथों मर चुकी है तो उधर तू देवदास बना घूम रहा होता, इधर शरबती आँखों वाली को समझाते कि विकास हिंदुस्तान की धरोहर है और उसे ये शादी करके भारत का सपूत नहीं छीनना चाहिए। पूरा विश्वास था कि हम इसे लपेटे में लेकर इस बात पर सहमत कर लेंगे कि यह चुपचाप अपने देश निकल जाए और तुझे कभी पता ना लगने दे कि वो ज़िंदा है। सोचा था शहजादे सलीम की तरह तू कुछ दिन अपनी अनारकली के लिए तड़पेगा, मगर कब तक? मरने वालों की यादें वक्त की धुंध में आकर धुंधलाई जाती हैं, मगर तू खलीफा निकला, सारा प्लान चौपट कर दिया हमारा। वह कैसे? खुद ही को खत्म करने का वाला पैतरा खेल कर विजय ने कहा, इसमें शक नहीं दिल जले कि तो हमारी और काले लड़की की सोच से ऊपर की चीज़ निकला। ना तू देवदास बनने को तैयार हुआ, ना Bhasmasur. उल्टा खुद ही को खत्म करने पर आमदा, आमादा हो गया। तब सारे रहस्य खोलने पड़े और इस वक्त हम तेरे सामने चारों खाने चित्त पड़े। जो कुछ मैंने किया वह कोई षड्यंत्र, चाल या पैतरा नहीं था गुरु। गंभीर स्वर में विकास कहता चला गया। वह मोहब्बत करने वालों की स्वाभाविक प्रतिक्रिया थी। जो मोहब्बत करते हैं वे एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। इस बात की गहराई को आप इसलिए नहीं समझ सकते क्योंकि आपने कभी किसी से मोहब्बत नहीं की। देखा काले लड़के, देखा? विजय ने कहा। दिल जला अब भी वही भाषा बोल रहा है। विकास, ब्लैक बॉय ने गंभीर स्वर में पूछा, क्या तुम अब भी आरज़ू से शादी करने पर आमादा हो? विकास ने भी उतने ही गंभीर स्वर में कहा, जवाब देने से पहले मैं अपने एक छोटे से सवाल का जवाब चाहता हूँ। पूछो, क्या सीक्रेट सर्विस के नियमों के तहत सीक्रेट एजेंट का शादी करना अवैध है? सवाल ऐसा था कि हड़बड़ा गया ब्लैक बॉय। हड़बड़ा कर विजय की तरफ़ देखा। विजय के चेहरे पर दूर दूर तक कोई भाव नहीं था। पत्थर के स्टैचू की मानिंद खड़ा था वह। मेरी तरफ़ देखकर जवाब दीजिए चीफ। विकास के लहजे में अजीब सी खराश थी। क्या सीक्रेट सर्विस का कोई नियम यह कहता है कि सीक्रेट एजेंट शादी नहीं कर सकता? ब्लैक बॉय को कहना पड़ा, नहीं, ऐसा कोई नियम नहीं है। That's all. लेकिन विकास, क्या तुम्हारे लिए विजय की इच्छा, इनकी भावनाएँ कोई महत्व नहीं रखती? मैं इनकी इच्छा, भावनाओं और हल्के से इशारे पर अपना सिर सिर कलम करा सकता हूँ। विजय की तरफ़ देखता विकास अपने एक एक शब्द पर ज़ोर देता कहता चला गया, मगर उस इच्छा, भावना और इशारे के पीछे कोई ठोस तर्क होना चाहिए। ये कोई तर्क नहीं हुआ कि शादीशुदा आदमी देश के किसी काम नहीं आ सकता। ऐसा होता तो ये देश किसी सैनिक को शादी की इजाज़त नहीं देता। विजय ने पूछा, यानी तुम शादी पर आमादा हो? अगर आपको रोकने की कोशिश है, अगर आपने रोकने की कोशिश की तो मुझे आत्महत्या करने से कोई नहीं रोक सकता। कहने के बाद विकास ने आरज़ू का बेहोश जिस्म कुर्सी से उठाकर कंधे पर डाला और दरवाजे की तरफ़ बढ़ गया। ब्लैक बॉय पुनः आतंकित नज़र आया और वही हुआ जिसका उसे डर था। विजय के मुँह से गुर्राहट सी निकली, दिल जले! कहिए गुरु, विकास पलटा। बाहर इसे खतरा है। आईएसआई वाले, आईएसआई वालों के आकाओं ने अपनी संस्था को अभी इतना दूध नहीं पिलाया जितना फौलाद आपने अपने बेटे के जिस्म में भरा है। आरज़ू की तरफ़ उठने वाली हर आँख में फोड़ दूँगा, मगर विकास ने थोड़ा ठहर कर कहा, मेरे ख्याल से मेरी आरज़ू यहाँ कुछ ज़्यादा खतरे में। कहने के साथ वह मुड़ा और लंबे लंबे कदमों के साथ गुप्त भवन से बाहर निकल गया। थत थत थत, जमाने धत तेरे की।
विकास के जाते ही तीन बार अपने माथे पर हाथ मारने के साथ कहता विजय धम्म से उस कुर्सी पर गिर गया, जिस पर कुछ देर पहले तक बेहोश आरज़ू पड़ी थी। ब्लैक बॉय के जहन में आंधियाँ चल रही थी। खतरे के बादल वक्ती तौर पर भले ही छट गए हों, मगर हमेशा के लिए नहीं टले थे। बड़ी मुश्किल से पूछ सका वे, अब क्या होगा सर? तुम्हें बहुत तगड़ा वहम था कि अगर हम साफ साफ कहें कि ये शादी नहीं होगी तो वह मान जाएगा। इस लिहाज से जो हुआ बेहतर हुआ। तुमने देखा, दिल जला हमारी इच्छा, भावना और इशारे के पीछे ठोस तर्क चाहता है। ऐसा इसलिए क्योंकि उसके जहन पर मोहब्बत की चर्बी चढ़ गई। वरना क्या दिल जले को हमारी इच्छा जानने के बाद कुछ सोचने समझने या तर्क ढूँढने की ज़रूरत थी? तुमने भले ही इस चर्बी को अब देखा हो, लेकिन हम मोंटो की डायरी पढ़ते ही देख चुके थे। तभी तो ये सब किया। किया ज़रूर, मगर चूक हम भी गए, और ये चूक भावुकता के कारण हुई। कौन सी चूक सर? हमें तुम्हें आरज़ू को बदलने का मौका देने की जगह सचमुच उसका क्रियाक्रम कर देना चाहिए था। हमने तुम्हें यह मौका अपनी भावुकता भरी केवल इस सोच के कारण दिया कि आरज़ू बेचारी का क्या कसूर है, उसे किस गुनाह की सज़ा मिले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं Bhasmasur के अगले भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।